पाठ नौ, बुलबुल चिड़िया, लेख। एक बार मैं अपनी दोस्त नैना के साथ खेल रही थी। तभी ज़ोर से ची ची की आवाज़ आई, जिसे सुनते ही नैना मुझसे बोली, मीना, क्या तुमने बुलबुल चिड़िया देखी है? चिड़िया तो बहुत देखी है, लेकिन बुलबुल चिड़िया कौन सी होती है, इसकी मुझे पहचान नहीं। आओ, आज मैं तुम्हें बुलबुल चिड़िया से मिलवाती हूँ। ये कहते हुए नैना मुझे बालकनी में ले गई। वहाँ एक चिड़िया दाना चुग रही थी। उसे दिखाते हुए नैना बोली, ये रही बुलबुल चिड़िया। नैना, तुम्हें कैसे पता कि यह बुलबुल चिड़िया है? मीना, बुलबुल चिड़िया की पहचान करना बहुत आसान है। बुलबुल बहुत तेज आवाज़ में बोलती है, जैसे अभी इतनी तेज ची ची बोल रही थी। यदि उसकी पूंछ की नीचे वाली जगह लाल हो तो समझ लो कि वह बुलबुल चिड़िया है। इसका शरीर भूरा और सिर का रंग काला होता है। तुमने ध्यान दिया कि बुलबुल हमें देखकर बिल्कुल भी डर नहीं रही? यह भी बुलबुल की एक पहचान है। एक बुलबुल चिड़िया ऐसी भी होती है जिसके सिर पर काले रंग की कलगी होती है। ऐसी बुलबुल को सिपाही बुलबुल कहते हैं। तभी मैंने एक और सवाल किया, बुलबुल चिड़िया क्या खाती है? नैना ने बताया, बुलबुल पेड़ पर कीड़े ढूंढकर खाती है और हाँ, हमारी तरह फल और सब्ज़ी भी खाना पसंद करती है। बुलबुल अपना घोंसला सूखी घास, तिनकों आदि को इकट्ठा करके बनाती है। बुलबुल एक बार में दो तीन अंडे देती है। इनके अंडे हल्के गुलाबी रंग के होते हैं। मैंने खुश होते हुए कहा, सच कहा नैना तुमने, बुलबुल की पहचान करना बहुत ही आसान है। अब तो मैं भी बुलबुल चिड़िया की पहचान कर सकती हूँ। <laughs> नैना मुस्कुराकर बोली, और अब तुम भी अपनी छत पर बुलबुल के लिए दाना पानी रखना, फिर बुलबुल चिड़िया तुम्हारी भी दोस्त बन जाएगी। <laughs> हाँ जरूर, कहते हुए मैं नैना के साथ फिर से खेलने लगी। संदेश, बुलबुल चिड़िया की पहचान करना आसान है।